हेलो स्टुटेंट्स अपना गुल्कुल यूट्यूब चैनल पर एक पर फिर से आपका स्वागत है दियर स्टुटेंट्स मेरा नाम है लोकेता राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे क्लास 8 नाव देवेच का लेक्शन नमबर 12 लेक्शन नमबर 12 में हम लोग जो ट नहीं देखा है तो पहले उन लेक्शन को देख लीची उसके बाद में लेक्शन नमबर 12 देखना इस्टार्ट कीजिए जिससे कि आप लोग अच्छे से चीजों को समझ पाऊ लिए तो चलिए सुरू करते हैं तो रहसा नमबर को नमबर लाइन पर इपर इपर जेंड करने एक जम्पल में यहां पे आप लोगों के लिए करवाए मैं एक या दो एक जम्पल आप लोगों के लिए ओन करवाद हुआ इसी के साथ हमारा फिल लेक्टर खतम हो जाएगा तो चलिए देखुँ सबस्क्राइब क्या करना इड़ेन्टिफाइब सेक्ष्ण ओफ लाइट उन वक्तल के लएंकि लेक्टर हुआ जो किससे लिएक होटे बीच में जी रो है यहां पे क्या है क्या है थो तो यहां किन वह इसक्ष्ण के में जाएगा उसके बाद में क्या मोड़ेंगे हो अब क्या करना है और उसके बाद में तो घ्याइमनेटर में है ना उसक्षन को में एक पर्ट्स में सब्सक्राइब और ऑगे पर यहां पर देंगे नियुक्स यहां मैंने आप लोगों पहले भी बताया है कि जैसे P by क्यों को इनमबर दिया हुआ है तो यह वाला नमबर 1 से छोटा कब होगा जब इसका numerator छोटा हो और denominator बढ़ा हो अब देसिमा लावाना पड़ेगा 30 में कितने टाइम होगा 6 तो 0.6 किसके पीच में आ रहा है जी रोवन के बीच में आ रहा है तो पता चल गया कि हमारे को क्या है यह कौंसे section पीच में जीबा रून के बीच में ठीक है फिर उसके से के किया बोला है आप लिपाट लात विए अनु आत्त साथा क्लाल श्रीन नहीं इस्तसिटा ओंतिर विल्ड नहीं सब्सक्राइब अब ने लिए पासे टos की यह पार्ट की कितने का बना फ़्य गजर पाने टैकर पकांट अब यह पार्ट को लिख देते तो भी रोगा और इस तो यह आपको सुदेब्रिटी के अपोर्डिंग जो भी जैसा भी निखना है वो डिनामिनेटर के अपोर्डिंग आप लिख सकते हैं लेकिन हमें तो 3 आप 5 को क्या रणा इस नंबर लाइन पर रिपरजेंट करना है ना तो नंबर नाइन पर रिपरजेंट कैसे करें हो थीए थी है तो तीसरे नंबर दा जो डिविजन है उसको रिपरजेंट कर दो पहला पर तो थी अको बना कर दिया यहां पर तो एक ठोड़ा सा बड़ा सा डार डोड बना के क्या कर दिया इसके साम्झेट यहां पर पहले से डीजन कितने करने हैं और कुछ तो से पॉइंट को इलक्त करने मतलब सब्सक्राइब अब लोग लग्या होगा कि इसी तरीके से सब कुछ होगा बस फॉपाइब लिखना पड़ेगा यहां पर तो क्या करते हैं पहले तो सेक्षिन पाइंड करें तो सेक्षिन तो पॉजिटिव नम्बर है यह तरह ही होगा यह नुमेरेटर के चोटा है और डेनोंबनेटर बढ़ा है इसका मतलब इसका जोग नोपन 5 वह एक से चोटा एगा और पो पो जीटीव पेस टिजिटेय्ट है अगला मतलब सेक्षिन कोनसा है वह है जीरो से लेकि एक के बीच में पाइच में उसको हम क्या बोल सकते? करते हैं तो हमें क्या बताना है तो क्या होगा इस आप अच्छे से नोट कर लेंगे ठीक है पॉज करके वीडियो को हम दो नमबर फीन लेते हैं उनको हम zor resolutions न करके नहरा तो पहले हैं पहले हैं इसको सबसे हैने तो हमें देचना पाड़ेगा है कि है कुछे सेक्षण में हुग प्रया सेक्षण पिीत के दपाइब सबसक्तिक कुंए मतलग है one plus three by four तो अब three by four है तो यह वाला नमबर तो क्या होगा देख वह एक से छोटा हो रहा है और zero से बढ़ा है क्यों कि इनुमेडेटर चोटा है दिनुमेडेटर बढ़ा है और one plus कुछ है साथ में यह क्या करना है one plus कुछ करना मतलब यह देखो बढ़ा होगा यह खुद इस एक से छोटा है मतलब तो से छोटा होगा मतलब यह जो नमबर में कहां लाई करेंगा वन और तू के बीच में लाई करेंगा आई हो यह बात आप लोगों को अच्छे से समझने आप लोगों को साफ ही दिख रहा होगा देखो अब हमें क्या करना है डिनोमिनेटर के पर आप सेक्शन करते हैं इसके इस वाले पार के तो देखो दो चार सेक्शन करते हैं पर बाता है दो इस इसको क्या बोल सकते हैं वह ज्यां से समझना वन को वद्लक बोल सकते हैं एक अपन 4 टू को आपन 1 और तो इसको अपन 4 ही गोल्राइव लाश्ट राइड पर बताया था कि जितना डिनोमिनेटर है उसके हिसाप साहिए नीचे लिखना है टीकर रिशन को कि अब 4 तो यह वाना सेक्षन कितना पाइब करनेगा इसक्षन अपनेगा यहां बनेगा आए हो पेचीज आप लोगों समझ में आगे हैं कि इस तरीके में चलबत नहीं पड़ी हमने स्टेप यूप के अंदर ही क्या करती है इसको पूरा सोल कर दिया तो ऐसे अगर बड़े नमबर आता है तो आप लोग उसको इस तरीके से ब्रेक करके उसको क्या कर सकते हो आप लोगों कोई प्रोब्लम आरे तो आप रिवाइन करके देखिए चीज़ों को सुनिए ओनलाइन पड़ने का सबसे नुक बड़ा बड़ी प्रोब्लम यही होती है कि हम लोग क्या करते हैं साइमें टेरेसली सुन और देख नहीं पाते हैं लोगो को अनलाइन की पड़ा लगने लगी तो इसले आप लोग इसको रिवाइन करके देखिए फिल भी समझ भी नहीं आतर तो आप आप में कोमेंट करके बता सकते हैं कि आगे आने वाली लेक्चर्स में कोसे करेंगी एक दो एक्जम्म्ल्स आप लोगों को और इसी के साथ अमारा लेक्चर पर खतम हुजाएगो तो देखो अब इस बार नमबर है माइनस वन अपन थी अब नेगेटिव नमबर है पहले बात आप इसको में आगे हो कि जीरो की इदर हो अब सोचों कि यहां पर वन की जाएगे पर थ्री होता तो थ्री अपन थी माइनस का अब माइनस तर गी सिरो और माइनस रग तक चल किया तो कि सबस्ते पर उ...? लेकिन वह 3 से छोटा है तो क्या होगा है माइनस 1 से बढ़ाओं और हुआ से छोटा होगा मतल्ट जीरो से छोटा होगा है होग दो से नौमिनेटर को दोरओं तो पता चल गए यह वह सेक्शन रोडहना है कर देना है उसको बाइनस का जब सकते हैं यहां पर रिपर जैगा आप लोगों को यह चीज पर समय में आगई होगी इसे वीडियो को पोज कीजिए और इसको अच्छे से नोट कर लीजिए इसे के साथ आज का लेक्चर हमारा खतम होता है बस हमारा एको टोफी बचावा है इस चेप्टर के अंदर वो है कि दो रैसनल लंबर्स के बीच में कोई दूसरी रैसनल लंबर्स कैसे फाइंड की जाती है तो उसको हम नेक्च लेक्चर में कवर करेंगे इसके साथ ही कुछ वर्ड प्रोब्लम से उसको भी हम उससे नेक्च लेक्चर में कवर करने की कोसिस करेंगे तो अगर आप लोगों करके बता सकते हैं और अगर अभी तक आप लोगों ने अमारा चैनल सब्सक्राइब ने किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए जिससे की आगे आने वाले सभी लेक्टर्स के आप लोगों को नौटिफिकेशन मिलते रहे तब तक के ल